हेलो दोंस्तों मेरी चानल में आपका फिर से स्वागत है आज हम इस वीडियो में 2020 बुलेट जर्नल सेट अप करने वाले हैं तो बिना कोई समय गवाए चलिए शुरू करते हैं मेरा सबसे पहला स्प्राइड है फ्यूचर लॉग तो उसके लिए मैं फ्यूचर लॉग को अच्छी सी केलिग्राफी में लिखोंगी अगर आप चाहते हैं कि मैं केलिग्राफी पे कुछ वीडियो बनाओं तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में लिखके बताएं कि आप केल केलिवरी से डिसेंबर तक के और इस कैलेंडर को मैं ऐसे बनाओंगी कि सारे कैलेंडर सिफ दो पेज़ेज में फिट हो जाए फिर हम एक पीले हाइलाइटर से मंच को हाइलाइट करतेंगे और एक होरिजॉंटल लाइन कीच के कैलेंडर को थोड़ा और सुंदर बना तो ये था हमारा कैलेंडर और फ्युचर लॉक्स पर ट्वेंटी तो इसका फायदा क्या होता है कि आप पूरे साल को एक पेज पर देख सकते हैं जिसमें हर एक दिन साल का आप इन पॉइंट कर सकते हैं और उसे साब से आप हर एक मंत में इवेंस और डेट्स मार्क करके फ क्युक हैँ आपको हम अपनी तूसरे स्पपे चलते हैं हमारा दूसरा स्प्रेड है मंत्थरी स्पैड और अभी मैं जाने वरी मन्त का मंतली स्प्रेड बना रही हूं को में एक झालेवलिटर सी लिख के उसको एक ब्लैक आउक्लायन देगे एक 3-d-t-क्स के तरह अउभा मैं 3D text कैसे बनाते हैं उस पे कुछ videos बनाऊंगी तो आपको उससे reference मिल सकता है अभी हम January मंद का monthly spread बना रहे हैं तो obvious बात है कि हम January का एक calendar बनाएंगे तो मैं यहाँ पे January का एक छोटा सा calendar बना रहे हुँ अभी calendar को सजाने के लिए उसके outer में एक box बना देगे ताकि वो अच्छे से निखर के आ जाए और फिर उसके पीछे एक दूसरा box बना के उसको dark color कर देंगे ताकि ऐसा लगे कि calendar page से बहार निकला है एक shadow जैसा effect आए और उसको highlighter से highlight कर देंगे next important point है वो है task हमारे हर मन्थ में कुछ important task होते हैं जो हमें complete करने होते हैं उसको note down करने के लिए ये task column है फिर जो दूसरा important column है वो है events हर मन्थ में किछ important events होते हैं किसी का birthday होता है anniversary होते हैं उनको लिखने के लिए events फिर important चीज है हमारे January के goals तो मैं यहाँ January goals लिखके थोड़ी full पंतिया बनाके ताकि वो कुछ attractive दिखे उसको लिखोंगे फिर हम January goals को तीन पार्ट में divide करेंगे पहला पार्ट होगा college life और career अभी हम इन तीनों को separate करने के लिए बीच में एक vertical line खीचेंगे दूसरी तरफ भी एक और line बना देंगे और फिर एक blue highlighter से उनको थोड़ा highlight करेंगे तो यह है हमारा monthly spread अभी जो next spread मैं बना रहे हूं वो है weekly spread तो यह January मन के first week का weekly spread होगा तो weekly spreads को बनाने के लिए मैं यहाँ पे कुछ bookmark type का बना रही हूं तो पहले एक ribbon bookmarker से drawings में बनाऊंगी और उसमें weekly लिखोंगी नेक्स्ट हम इन ribbon bookmarks को थोड़ा darker edges लेंगे ताकि ऐसा लगे कि पीछे उनकी shadow पड़ रही है और यह सारे ribbon bookmarks पेच से उपर उपर के आ रहे हों फिर हम लिखेंगे इसमें हम weekly goals लिखेंगे फिर हर एक week के day को लिखेंगे Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और राइट साइड पे दो कॉलम्स बनाएंगे टास्क और नोट्स जिसमें हम weekly टास्क लिखेंगे और जो नोट्स वाला कॉलम है वहां पे जो हमारे कुछ एक्स्ट्रा नोट्स या अगर हमें कुछ इंपोर्टन चीज करनी है बट उसको कब असाइन करना है वो हम डिसाइड ने कर पारें उन सारे चीज को हम नोट्स में लिखेंगे और फिर इनको अच्छे से और्गनाइज करने के लिए मैं इनके around borders बना रहे हैं ताकि हम easily सारी चीज़े in boxes में और्गनाइज वे में यलो हाइलाइटर से टास्क और नोट को हाइलाइट करें हो क्या हमारा weekly spread ready मेरे वीडियो को एंट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब मिलते अगले वीडियो में बाई